अबबा हमेशा कहते थे कि हमारी सिसाई की अच्छे आदमी बनाती है, सही आदमी नहीं बनाती है बच्पन में मुझे ये समझ नहीं आता था, मगर जैसे बड़ी हुई तो पता चला कि सही आदमी बनना बहुत मुश्किल काम है सबकी हाँ में हाँ में लाए या चुप रहें तो सब आपको अच्छा कहते हैं सही आदमी बनने के लिए बहुत मजबूत होना पड़ता है, सही बात करनी पड़ती है सही बात सबको अच्छी नहीं लगती है, और जो अच्छी लगती है, हमेशा सही नहीं होती जिद्धी, अडियल, बत्तमीज, पथनी क्या क्या कहते हैं लोग कभी घर वालों की खाहिश रहिला देती हैं तो कभी सोशल प्रेशर लेकिन अबबा को कभी हिलते नहीं देगा पुरानी गारी, घर सरकारी, लेकिन फिर भी खुश भाई ने जॉब के लिए अपलाय किया तो अबबा के दोस पैनल में थी मगर फोन ना किया अपने बल पे कुछ करेगा तो ज्यादा मजा है भाई ने दोस के साथ बिजनस शुरू किया तो अबबा ने अपनी सेविंग्स पकड़ा दी मैंने एक्जाम्स में पोजिशन ली तो मुझे बाहर आर्किटेक्चर पढ़ने भीजने के लिए सारा प्राविरेंट पंड निकल वा लिया ताया चार साल तक नाराज रहे के खानदान की लड़की अकेले बाहर जाएगी पर अबबा तस्से मसना हुए नाराजगी तब खत्म हुई जब मैंने वापिस आके मल्टाइनाशनल में जॉब शुरू कर दिया तो है जिती लेकिन बात सही करता है भाई को भी समझा आगया कि वो नौकरी घाटे का सौदा थी अबबा को रिटार्मेंट पर प्लॉट मिला तो हमने अपना मिशन चुरू कर दिया मिशन हूम कुछ भाई ने लोन लिया कुछ मैंने हर डिजाइन अबबा से अपरूव होता ये सही है ये भी ठीक है सरिय कौन सा लगाएंगे अंकल अच्छा वाला ही लगाएंगे बिटा अच्छा वाला नहीं चाहिए अंकल सही वाला चाहिए अब इतने सॉलिड आदमे के घर कुछ हलका तो नहीं लगेगा ना बॉस